यह देखने में जितना सुन्दर लग रहा है बनाना इसे उतना ही आसान है इस डिसाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हो लेडी स्वेटर जैकेट बच्चो का स्वेटर स्ट्रॉल मॉफलर कुछ भी बना सकते हैं किसी भी प्रोजेक्ट पे इसे डाल सकते हैं हर प्रोजेक्ट पे यह डिजाइन वह सुन्दर लगेगा इस डिजाइन को आप किसी भी कलर में बना लें लाइट कलर में डार कलर में किसी भी कलर में बना लेंगे हर कलर में यह डिजाइन सुन्दर लगेगा ये front side से हमें ऐसे नजर आएगा और back side से ये देखिए back side से भी बिलकुल साफ पता चल रहा है कहां पे हमने सीधे डाले हैं, कहां पे जालियां बनाई हैं, कहां पे उल्टे डाले हैं, बिलकुल साफ पता चल रहा है इस डिसाइन को बनाने के लिए जो हमने फंदे लेने है आपने 20 के मल्टिपल से फंदे डालने है यह दिखिए 20 के यहां से लेके यहां तक 20 फंदे आपने 20-20 करके फंदे डालते जाना है लास्ट में आपने 3 फंदे एक्स्टर डालने है यह दिखिए 3 फंदे हमने उल्टे रखे है यह साइड पे यह आपने एक्स्टर डालने है और 2 फंदे आपने एस्टिच के लिए डालने है 20 प्लस 3 प्लस 2 ऐसे करके फंदे डालेंगे तो ये design आपके project पे बिल्कुल अच्छी तरह से set आ जाएगा इसको बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे हम border बनाएंगे ये दिखिए मैंने एक सीधा एक उल्टा ऐसा वाला border बनाया अगर आपने कोई और border बनाना है तो बना सकते हैं friends अपनी मर्जी अनुसार कोई भी अपनी इच्छा अनुसार कोई भी border बना सकते हैं उसके बाद अगर आपने border के उपर फंदे बढ़ाने हैं तो border की जो last row है उल्टी साइट से उस पर फंदे बढ़ा लेंगे क्योंकि फिर सीधी साइट से तो इस design को हमें start करना है अगर आपके फंदे बढ़ाने के बाद 20-20 करके लास्ट में 3 फंदे करके फिर कुछ फंदे बच जाते हैं जैसे 6 फंदे बच गए 4 फंदे बच गए उन फंदों को आपने आदे आदे दोनों side पर adjust कर देना है ताकि center का design हमारा खराब ना हो उन फंदों को आप बिल्कुल side में adjust कर लें आदे आदे करके उसके बाद इस design को बनाना start करें तो यह design आपके project पे बिल्कुल अच्छी तरह से set आ जाएगा friends जब भी मैं को design बताती हूँ मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि पूरा बोल बोल के repeat करो ताकि जब भी आप उस design को फिर बनाने लगें बनाते समय आपको कोई परिशानी ना है आप बिल्कुल आसानी से उस design को बना लें तो friends मेरी आप से humble request है अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है आप नए है मेरे चैनल पर तो please मेरे चैनल को subscribe करें लाइक करें ज्यादा से ज्यादा आपने friends में share करें बेल आइकन friends ज्रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की notification सबसे पहले आप तक तो चलो फिर इस design को बनाना start करते हैं कैसे बनाएंगे आप भी पहले 20 प्लस 3 प्लस 2 एस्टिच फंदे डाले उसके बाद मेरे साथ साथ बनाना शुरू करें यह देखिए मैंने 25 फंदे डाले हैं 25 फंदे डाले हैं यहां से हम design की first row start करेंगे सबसे पहले क्या करेंगे पह अपनी तरफ करेंगे तीन फंदे उल्टे एक दो तीन फिर सत्रा फंदे 17 फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा लाग अपनी तरफ कर लेंगे फिर तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एस्टिश हमें सीधी रो में सीधा बनाना है ये दिखें, सीधी रो में सीधा बनाना है आगे क्या करेंगे उल्टी रो, सेकंड रो, पहला फंदा स्किप्प कर लेंगे अब ये तीन फंदे जो सीधे नजर आ रहे हैं इन्हें हम सीधा बना लेंगे जो उल्टे नजर आ रहे हैं 17 फंदे उन्हें हम उल्टा बनाएंगे तीन फंदे फिर से सीधे नजर आ रहे हैं इन्हें हम सीधा बना लेंगे ये सेकंड रो हमारी कम्प्लीट हुई एस्टेश हमारा उल्टा आएगा अब थर्ड रो में क्या करेंगे पहला फंदा स्किप करेंगे दहगा अपनी तरफ करके तीन फंदे उल्टे ये तीन फंदे जो बीच में आ रहे हैं उल्टे ये उल्टे ही चलेंगे उल्टी रो में सीधे ही चलेंगे अब क्या करेंगे दहगा पिछे करेंगे अब एक फंदा सीधा फिर आगे की तरफ से दो का एक करेंगे ये देखे, पहले एक फंदा सीधा बना ले, फिर आगे की तरफ से दो का एक बना ले, फिर दो फंदे सीधे, बिलकुल आराम से बता रही हो, फिर जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर से जाली, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे बनाने के बाद जाली बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर से जाली, फिर इन दो फंदों को निकालके सीधा करेंगे, फिर पीछे की तरफ से, ये दिखे, पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे, तो हमारी चेन ऐसे आएगी, फिर पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, धागा अपनी तर्फ करके तीन फंदे उल्टे, एस्टिच हमें सीधी रो में सीधा निकालना है, यह हमारी थर्ड रो कम्प्लीट हुई, यह दिखिए, थर्ड रो कम्प्लीट हुई, फोर्थ रो, फ्रेंड्स, उल्टी रो में भी हमारा डिजाइन चलेगा, ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा स्किप कर लेंगे, धगा आगे करके, अब यह फंदे जो सीधे नजर आ रहे हैंने हम सीधा बना लेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे नजर आए, सीधे बना लिए, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, अब यह देखिए, इधर हमने इस साइट पे चेन जो आ रही है, इसे कैसे करेंगे, आगे की तरफ से, यह देखिए, आगे की तरफ से निकाल लेंगे, आगे लाएंगे, और इस फंदे को पीछे ले जाएंगे, फिर इन दुनों फंदों साथ लेके उल्टा बनाएंगे, तो हमारी चेन ऐसे आएगी, यह देखिए, चेन ऐसे आफि जाएगी, अब क्या करेंगे, 11 फंदे हमें उल्टा बनाने जाली वाले फंदे भीपी बीच पीच में, जाली बाले फंदे भी बीच में उल्टे आएंगे ये सारे करते हुए हमें 11 फंदे उल्टे बनाने 11 फंदे उल्टे 11 फंदे उल्टे बनाए ये दिखे फिर यहां पर दो का एक करना है तो ऐसे करेंगे दो का एक तो चेन आजाएगी ये दिखे चेन को फर्क नहीं पढ़ना चाहिए फ्रेंड्स ऐसे चेन आजाएगी फिर धागा आगे करके तीन फंदे सीधे एस्टिच उल्टी रो में उल्टा निकालना है फोर्थ रो हमारी यहां पर कम्प्लीट होई डिजाइन की फिर्फ रो पहला फंदा स्किप्ट करेंगे तीन फंदे उल्टे ये तो सीधी साइड से उल्टे आएंगे उल्टी रो में सीधे चलेंगे ये तो ऐसे चलता जाए और धागा पीछे करके दस फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ये देखें, दस फंदे सीधे बना लिए, अब क्या करेंगे, जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर से जाली, एक फंदा सीधा, अब इन फंदों को निकाल के सीधा करेंगे, फिर पिछे की तरफ से दो का एक करेंगे, तो ये ऐसी चेन आएगी, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दगा अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे, एस टिच हमें सीधा निकालना है, डिजाइन की, फिफ्थ रो, हमारी कम्प्लेट हुई, शिक्स रो, पहला फंदा स्किप कर लेंगे, धागा आगे करके, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर वैसा ही करेंगे, इस फंदे को आगे लाएंगे, और आगे वले फंदे को पीछे ले जाएंगे, इस सलाई पे लेके, फिर दोनों का एक बनाएंगे, यह देखी, आगे हमारी सीधी साइड से बता रही हूँ, ऐसी चेन बनती जाएगी, यह देखी, ऐसी चेन बनती ज 14 फंदे तीन फंदे सीधे पैस्टिच उल्टी रो में उल्टा ऐसे हमारा 6 रो का डिजाइन कम्प्लीट 7 रो पहला फंदा स्किप करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करके 3 फंदे उल्टे धागा पीछे 5 फंदे सीधे 1 2 3 4 5 5 फंदे हमने सीधे बनाए फिर आगे की तरफ से 2 का एक करेंगे ये देखें 2 का एक कर लिया फिर जाली बनाएंगे 1 फंदा सीधा फिर से जाली बनाएंगे फिर 3 फंदे सीधे 1 2 फिर से जाली बनाएंगे एक फंदा सीधा जाली बनाएंगे फिर 2 फंदे सीधे 1 2 फिर ये देखें चेन आरी है ना यहां पे इन दोनों फंदों को निकाल के सीधा करेंगे फिर पीछे की तरफ से 2 का एक कर लेंगे तो ये हमारी चेन ऐसे बन के आएगी फिर एक फंदा सीधा धगा अपने तरफ 3 फंदे उल्टे एस टिच हमारा सीधी रो में सीधा आएगा ऐसे हमारी 7 रो कंप्लीट 8 रो पहला फंदा स्किप करेंगे धगा आगे 3 फंदे सीधे 1 2 3 फिर से ये देखिए धगा पीछे कर लेंगे इस फंदे को आगे लाएंगे और इस फंदे को पीछे ले जाएंगे फिर ऐसे दोनों को एक साथ लेके उल्टा बना लेंगे हमारी इदर चेन बन दिए फिर 11 फंदे हमारे उल्टे आएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा फंदे हमने यहां पे उल्टे बना लिए अब क्या करेंगे यह दिखे दो का एक करना है तो यहां पे ऐसे दो का एक करेंगे फिर चार फंदे हमारे यह दिखे चार उल्टे नजर आ रहे है न तो चार उल्टे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार दागा आगे कर लेंगे तीन फंदे सीधे एस्टिच उल्टी रो में उल्टा आएगा अब नाइन्थ रो पहला फंदा हम स्किप करेंगे दो, तीन, धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे एक, दो, तीन फिर यह देखे आगे की तरफ से दो का एक करेंगे दो का एक करेंगे फिर एक फंदा सीधा जाली फिर से एक फंदा सीधा जाली यह देखे एक फंदा सीधा जाली, एक फंदा सीधा जाली, फिर आगे हमने दस फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस फंदे हमारे सीधे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, रास्टिच हमारा सीधा आएगा, यह दिखिए, उल्टी रो, टैंथ रो, पहला फंदा स्किप कर लेंगे, फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, यह दिखिए, तीन फंदे साफ ही पता चल रहा सीधे हैं, तो यह उल्टी रो में सीध चलेंगे सीधी रो में उल्टे चलेंगे फिर धग आपने तर्फ करके 16 16 फंदे हम उल्टे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदर पंदरा 16 यह देखे 16 फंदे हम ने यहाँ पे उल्टे बना लिए अब क्या करेंगे इस फंदे को यह देखे इस फंदे को आगे लाएंगे इस फंदे को ऐसे करके दो का एक कर लेंगे फिर तीन फंदे सीधे एक दो तीन एस टिच हमारा उल्टाएगा 10th row हमारी complete यह देखे यह हमारा 1,2,10 row का design है यहाँ पे हमने 1,2,10 row का design बनाया है जब इस 1,2,10 को बार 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 आपर repeat करते जाएंगे तो यह design ऐसे बन के आएगा यह देखे यहां तक बनाया हमने फिर आगे 1,2,10 करेंगे यहां तक आएगा फिर यहां तक आएगा जब आप इसको continue करते जाएंगे करते जाएंगे तो यह design ऐसे बन के आएगा friends अपने तरफ से मैंने पूरी कोशिश की है आपको अच्छे से अच्छे तरीके से बताने की बिलकुल अराम से कोई जल्दवाजी नहीं करी है friends मैंने इसलिए यह दिखे बिलकुल अराम से बताया है ताकि आप बिलकुल समझ सके उस design को आपकी बिलकुल अच्छी तरह से समझ आ जाए बिलकुल अराम से बताया है friends अगर आपको मेरे सिखाने का तरीका अच्छा लगा है तो आपसे humble request है मेरी कि मेरे channel को subscribe ज्रूर करें like करें ज्यादा से ज्यादा अपने friends में share करें bell icon friends ज्रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वी नई वीडियो के साथ